हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12 Physics NCERT Chapter-4 में जिस चैप्टर का नाम है गतिमान आवेश और चुंबकत्व, तो इसमें सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। चैनल में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बच्चों, आप लोगों के लिए निरंतर हेल्पफुल वीडियोस प्रोवाइड किया जाता है और बाकी नोट्स तो आपको मिल ही रहा है। हर वीडियो में आपको पर्सनल नंबर शेयर करता हूं कि जिन बच्चों के पास नोट्स ना हो नोट्स जरूर ले लें। कंटेक्ट नंबर मैं हमेशा अपना पर्सनल नंबर देता हूँ, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine, ये मेरा पर्सनल नंबर है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन है, आज यहाँ पर हम 40 से 45 सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि टॉप क्वेश्चन होंगे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे सभी बोर्ड एग्जाम के लिए। देखिए, जरूरी नहीं है कि बहुविकल्पी प्रश्न आप इतना पढ़ रहे हो, इसी में से रिक्त स्थान भी पूछा जा सकता है, इसी में से आपका सत्ता सत्य क्वेश्चन, सही जोड़ी क्वेश्चन, एमपी बोर्ड में तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो क्वेश्चन किसी प्रकार से घुमा सकता है। तो यदि आप 50 क्वेश्चन सीख रहे हो ना, तो मतलब बहुत कुछ सीख रहे हो। बाकी आगे चलकर रिक्त स्थान वाले सही जोड़ी विकल्प सारा चीज़ चैनल के माध्यम से कराया जाएगा, बिल्कुल आप परेशान नहीं होना। तो चलिए शुरू करें बच्चों। पहला प्रश्न है, गतिमान स्वतंत्र आवेश क्या उत्पन्न कर सकता है? केवल विद्युत क्षेत्र, केवल चुंबकीय क्षेत्र। बोला है गतिमान आवेश मतलब गति कर रहा है, तो जब गति करता है बच्चों तो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न होता है। यदि विराम अवस्था में होता केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता। दूसरा प्रश्न है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान कण का क्या अपरिवर्तित रहता है? बताओ। वेग, गतिज ऊर्जा, चाल, चाल और गतिज ऊर्जा, क्या भाई इसमें राइट आंसर होगा? बताओ क्या अपरिवर्तित रहता है? चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान कण का अपरिवर्तित मतलब नहीं बदलता। तो भाई साहब देखो, चाल और जो गतिज ऊर्जा वो नहीं बदलते हैं, ठीक है। वेग जो है डायरेक्शन बदलेगा बच्चों, तो वेग तो बदल ही जाएगा, कहने का मतलब भाई वेग एक सदिश राशि बदलना नहीं चाहिए, चाल जो है नहीं बदलता। लॉरेंज बल का परिक्रमण ज्ञात करने के लिए सूत्र है, बताओ, मतलब कुल मिलाकर के परिमाण यहां पर होना चाहिए, है ना। चलो, लॉरेंज बल का जो परिमाण निकालना है तो उसका फार्मूला क्या है? परिक्रमण यहाँ पे बोला है। चलो इसका भी भाई लॉरेंज बल यदि डायरेक्ट सूत्र बोलते हैं तो F बराबर Q V B sine theta होता है, लेकिन सही क्वेश्चन है परिक्रमण करने के लिए जो सूत्र है वो बल लगेगा, कौन सा बल लगेगा, इसका राइट आंसर आप लोगों को हो सकता है, इसको मैं कहीं पे पॉइंट में मेंशन नहीं किया है, ये ऑब्जेक्टिव में मिल गया है। इसका राइट आंसर है बच्चों फर्स्ट नंबर, एफ बराबर Q E plus V cross B, ठीक है। अगला प्रश्न चलिए देखते हैं।
चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण पर लगने वाला बल लॉरेंज बल कहलाता है, जिसका फार्मूला होता है F बराबर क्यू वी साइन थीटा। कौन सा राइट आंसर होगा बच्चों? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option number B, Q V V sine theta. Sine A है चाहे साइन थीटा हो, वही चीज है। लॉरेंज बल की दिशा ज्ञात करने का सूत्र है, बताओ। लॉरेंज बल की दिशा किसके आधार पर हम ज्ञात करते हैं? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम अनुसार, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार, एम्पियर के नियम अनुसार या मैक्सवेल के दाएं हाथ के पेंच के नियम अनुसार। लॉरेंज बल की दिशा निकालनी है। बताओ भाई साहब ये कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो इसका फर्स्ट नंबर है फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियमानुसार। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, आर त्रिज्या और एन फेरों में वृत्ताकार कुंडली में धारा प्रवाहित हो रही है तो कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय प्रेरण अनुक्रमानुपाती होता है। किसके किसके अनुक्रमानुपाती है? आर त्रिज्या का और एन फेरे का वृत्ताकार कुंडली आपके पास, तो केंद्र पर जो चुंबकीय क्षेत्र है किस किस पर डिपेंड करेगा? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? आई के समानुपाती एक बटा आर के व्युत्क्रमानुपाती। तो ये सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। समरूप चुंबकीय क्षेत्र में लंबाई का चालक चुंबकीय क्षेत्र के समांतर स्थित है, ठीक है। चालक में आई धारा प्रवाहित करने पर चालक पर कितना बल, मतलब एक प्रकार से एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, उसमें एक चालक तार है, तब चालक तार पर यदि लंबवत रख दिया जाए तो कितना बल लगेगा? धारा पर डिपेंड करेगा, उसके लंबाई पर डिपेंड करेगा, उसके चुंबकीय क्षेत्र पर डिपेंड कर, करेगा। तो I L B sine theta होता है, लंबवत है तो थीटा बराबर नब्बे डिग्री। तो इसका फार्मूला कौन सा हो जाएगा भाई साहब? यहाँ पर देखो क्या बोला है कि जब लंबवत होगा तो 90 डिग्री, तो I L B हो जाएगा, लेकिन उसके समांतर यदि होगा I L B हो गया, समांतर होगा तो जीरो डिग्री, समांतर बोला गया है ना, समांतर है। यदि देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन बन सकते बच्चों कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, यदि उसके लंबवत चालक तार रख दिया जाए तो इसका मान हो जाएगा I L B, लेकिन उसके समांतर ही चालक तार रखेंगे तो कोण का मान जीरो डिग्री हो जाएगा, तो साइन थीटा का मान जो है साइन जीरो डिग्री कहलाएगा, तो साइन जीरो का मान शून्य, तो शून्य हो जाएगा। समांतर स्थिति के कारण ये शून्य हो जाता है, लेकिन यदि वहीं पे लंबवत की बात की जाती तो साइन 90 का मान एक होता है, तब ये फर्स्ट नंबर आंसर हो जाता। ओके, चलिए देखिए क्वेश्चन का जो डायरेक्शन यदि घूम तो आंसर भी घूम जाएगा। दो समांतर तार हैं, विपरीत दिशा में धारा बह रही है, एक ऊपर एक नीचे, तब इसमें किस प्रकार से बल होगा? एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, कोई बल कार्य नहीं करेगा। तो बच्चों जब विपरीत दिशा में होता है तो प्रतिकर्षित करते हैं, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, ओके। और जब समान दिशा में होता धारा तो आकर्षित करते। दूसरा प्रश्न भी आप नोट कर लो, एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है किससे? सीधे धारावाही चालक से, धारावाही वृत्ताकार लूप के केंद्र पर, धारावाही परिनालिका के अंदर। एक समान चुंबकीय क्षेत्र बताओ, इनमें से राइट आंसर बताना है किसके कारण एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है? तो धारावाही परिनालिका के अंदर एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। यदि किसी कमानी में धारा प्रवाहित कर दी जाए तो कमानी की स्थिति क्या होगी? वो सिकुड़ेगा, दोलन गति करेगा, फैलेगा, क्या होगा बताओ भाई? यदि किसी कमानी में धारा प्रवाहित करेंगे बच्चों तो वो सीधा संकुचित होता है। कैसा होता है? संकुचित होता है। एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध बताओ, ये चीज मैंने कराया है ना, आदर्श वोल्ट मीटर बताओ, अति लघु शून्य, अति वृद्धि अनंत। आदर्श वोल्ट मीटर की बात आ जाती है तो अनंत। यदि वोल्ट मीटर का होता बच्चों तो उच्च प्रतिरोध होता है, लेकिन आदर्श की बात आ गई तो अनंत। अगला प्रश्न है, आदर्श एमीटर का प्रतिरोध क्या होता है? एमीटर का प्रतिरोध और आदर्श एमीटर दोनों का अलग-अलग है। देखो, यदि एमीटर की बात आ जाएगी तो बिल्कुल निम्न प्रतिरोध होता है, और आदर्श एमीटर की बात आ जाएगी तो फिर बिल्कुल शून्य हो जाएगा। देखो दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखना, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओ। एक गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में बदलना है, एक गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में बदलना है तो इसमें क्या जोड़ा जाता है? समांतर क्रम में उच्च प्रतिरोध, श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध, श्रेणी क्रम में निम्न प्रतिरोध, समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध। देखो भाई, वोल्ट मीटर का प्रतिरोध तो बहुत होता है, तो इसमें उच्च प्रतिरोध हो जोड़ेंगे, ठीक है, पहला कंडीशन, तो निम्न वाले तो खत्म, निम्न वाले तो खत्म। अब जब समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो वो बनता है एमीटर, तो हमको श्रेणी क्रम में जोड़ना पड़ेगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, आगे चलें। चलो बच्चों, एक गैल्वेनोमीटर को एमीटर में बदलना है तो उसका उल्टा हो जाएगा। बताओ राइट आंसर। आप लोगों को समय भी देता हूं क्योंकि हमेशा कमेंट करते हैं ना कि सर आप समय नहीं देते हैं, हम कैसे जानेंगे कि भाई समय लगेगा तब तो हम जान पाएंगे कि कितना बन रहा हमसे। तो इसमें क्या होगा, समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध का चालक तार जोड़ना है, जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध। चलिए सुपर फास्ट भी करेंगे। चल कुंडली धारामापी की सुग्राहिता कब बढ़ाई जा सकती है? सुग्राहिता के बारे में मैंने पढ़ाया था। चलो राइट आंसर बताना है आपको। फेरों की संख्या घटा दी जाए, चुंबकीय फ्लक्स बढ़ा दी जाए, कुंडली का क्षेत्रफल घटा करके, या प्रति एकांक ऐंठन को बढ़ा करके। पंद्रह नंबर का बताना है आपको राइट आंसर। तो यदि चुंबकीय फ्लक्स का मान बढ़ा दिया जाए बच्चों, चल कुंडली धारामापी की सुग्राहिता कब बढ़ाई जाएगी? चुंबकीय फ्लक्स के मान को बढ़ाकर। चुंबकीय फ्लक्स का मान बढ़ा दिया जाए तो चल कुंडली धारामापी की सुग्राहिता बढ़ जाती है। गैल्वेनोमीटर में शंट का उपयोग किया जाता है।
उसकी सुग्राहिता बढ़ाने के लिए, प्रतिरोध बढ़ाने के लिए, सुरक्षा के लिए, वोल्ट मीटर में बदलने के लिए। वोल्ट मीटर में हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, समांतर क्रम में जोड़ते ही नहीं। तो गैल्वेनोमीटर में जब कम प्रतिरोध का चालक तार जोड़ते हैं वो शंट कहलाता है। उसकी सुरक्षा के लिए उच्च धारा प्रवाहित हो तो सुरक्षित रहे। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option number C. चलिए भाई, चल कुंडली धारामापी में कुंडली के मध्य नर्म लोहे का क्रोड रखते हैं ताकि सुग्राहिता बढ़ाने के लिए चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रबल त्रिज्यीय हो जाए, चुंबकीय क्षेत्र समरूप हो जाए, कुंडली का प्रतिरोध शून्य हो जाए। सत्रह नंबर का बताना बच्चों, तो इसमें बी नंबर हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रबल और त्रिज्यीय हो जाए। नर्म लोहा का बनाया जाता है ताकि भाई यदि चुंबकीय क्षेत्र रेखा जाए तो रोक ना सके, विक्षेपित ना कर दे। ठीक, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक बहुत सिंपल है, एम्पियर, टेस्ला, वेबर, ओम। बताओ भाई साहब, अठारह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा टेस्ला। एक धारावाही चालक अपने चारों ओर उत्पन्न करता है, क्या करता है? चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र। ऑर्स्टेड साहब ने बताया था, दोनों इनमें से कोई नहीं, कि एक यदि धारा बहा दी जाए तो उस चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र जनरेट हो जाता है। चैप्टर का पहला पॉइंट रहता है बच्चों यही, ऑर्स्टेड का नियम। धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किस नियम से ज्ञात की जाती है? गॉस के नियम से, एम्पियर के नियम से, बायोसेवर्ट के नियम से, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बताओ। तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों बायोसेवर्ट के नियम से ज्ञात की जाती है। गैल्वेनोमीटर की एक विद्युत उपकरण है जिसकी सहायता से हम क्या मापते हैं? विद्युत आवेश, विद्युत धारा, विद्युत वाहक बल। तो गैल्वेनोमीटर से बच्चों विद्युत वाहक बल मापा जाता है। क्या? विद्युत वाहक बल मापा जाता है। आगे चलते हैं, धारा मापी को समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध के साथ जोड़ दिया जाए तो क्या कहलाता है? बायोसेवर्ट का नियम थोड़ी कहलाएगा, शंट कहलाएगा। देखो कि सुग्राहिता कहलाएगी। <laughs> बताओ भाई, इतना बढ़िया है। देखो धारा मापी के कुंडली के साथ समांतर क्रम में यदि चालक तार जोड़ते हैं बच्चों तो वो शंट कहलाता है। चुंबकीय क्षेत्र का फ्लक्स का मात्रक बताओ। अभी चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक टेस्ला था, फ्लक्स का मात्रक क्या होता बच्चों बताओ आप लोग। फ्लक्स का मात्रक आप लोगों को बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वेबर। कौन सा हो जाएगा? वेबर होगा। समरूप वेग से चलायमान आवेश उत्पन्न करता है, मतलब एक समान वेग से चलायमान आवेश है वो विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र या दोनों क्या उत्पन्न कर सकता है? क्वेश्चन नंबर 24। तो वही यदि समान रूप से चल रहा है आवेश तो विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न कर सकता है। एक लंबे सीधे चालक तार में आई धारा प्रवाहित की जाए तो उससे आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र, ये तो आपका थ्योरम है, आपको कराया है मैंने, मुनि बटा द्वार।
भाई म्यू ज़ीरो एन आई बटा टू are है ना, तो पाई भी रहेगा इसमें। तो बताओ कौन सा राइट आंसर हो जाएगा भाई? इसका म्यू यदि एन फेरे हैं तो ये म्यू एन आई हो जाता, टू are हो जाता, तो ये आपका फर्स्ट नंबर। चलिए आगे चलते हैं। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रवाह की खोज किसने की? फ्लेमिंग ने, एम्पियर और ऑर्स्टेड या फेराडे ने। तो जब भी विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, और ऑर्स्टेड साहब ने बताया था चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक। ठीक है, टेस्ला अलग है, अब इसमें अलग बताना है आपको, न्यूटन मीटर में बताना है। बताओ कौन बताएगा भाई चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक? तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों सी नंबर, न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर, न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर। एम्पियर का परिपथी नियम क्या है? किसी भी चालक तार में धारा प्रवाहित की जाए तो उसका चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन प्रवाहित धारा का म्यू नॉट गुना होता है, प्रवाहित धारा का म्यू नॉट गुना होता है। चुंबकीय क्षेत्र बी हो गया, उसका रेखीय समाकलन ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। धारावाही वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है बच्चों? केंद्र के तल के लंबवत, सॉरी कुंडली के तल पे होता है, कुंडली के तल के लंबवत होता है 45 डिग्री पर या तल से 60 डिग्री पर। 45-60 का तो लोचा ही नहीं है यहाँ पे, खत्म कहानी। इसमें लंबवत ही होगा, पहले ही बोल दिया था, सबको पता हो गया होगा। अगला चलिए बच्चों, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल शून्य होता है, जबकि आवेश की गति की दिशा, आवेश की गति की दिशा होती है। ठीक है, कहने का मतलब एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला शून्य होगा कब? जब आवेश की गति दिशा होती है, कैसे? लंबवत होती है, 45 डिग्री पर होती है, समांतर। देखो लंबवत मतलब साइन 90 का मान एक होता है, तो साइन 90 का मान एक होगा तो इस स्थिति में तो शून्य नहीं होना चाहिए। तो चुंबकीय क्षेत्र के जब समांतर होता है, इसके पहले बताया था कि साइन जीरो का मान जीरो, यदि चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होगा तब भाई साहब क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा मान। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लटके धारावाही लूप पर लगने वाला बल आघूर्ण अधिकतम होगा। बल आघूर्ण अधिकतम कब होगा? जब चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत होगा, जब 45 डिग्री कोण बनाएगा या समांतर होगा। देखो भाई इसमें थोड़ा सा अलग है, ये बल आघूर्ण वाला कोई व्यंजक पढ़ा होगा बच्चा तभी इसको समझ पाएगा, क्योंकि समांतर में क्या होता है कि क्षेत्र सदिश यहाँ पे थोड़ा उल्टा है। समांतर में तो कह दोगे जीरो डिग्री, नहीं नहीं, समांतर में जो उसका एरिया वेक्टर होता है वो लंबवत होता है, इसलिए समांतर का कंडीशन, ये तो थ्योरम वाला ही बच्चा समझ पाएगा, ठीक है, तभी उसको समझ में आएगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल कितना होगा? आवेश गति कर रहा बच्चों तो Q into V cross B होगा, आवेश पर डिपेंड करता है, उसके वेग पर डिपेंड करता है, ठीक है, उसके चुंबकीय क्षेत्र पर डिपेंड करता है, ये हो जाएगा क्यू वी वी हो जाएगा, साइन थीटा होता है, थीटा है नहीं तो कोई दिक्कत है नहीं। धारा कुंडली के साथ श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध का तार जोड़ देते हैं तो वो वोल्ट मीटर बन जाता है, सीधा वोल्ट मीटर बच्चों, दो ऑप्शन है, वोल्ट मीटर आप लगा लेना, तैतीस नंबर का फर्स्ट नंबर वोल्ट मीटर, ठीक है, वोल्टा मीटर नहीं वोल्ट मीटर सीधा।
एक आवेशित कण एक समान चुंबकीय क्षेत्र में समांतर प्रवेश करता है तो कण का पथ कैसा होगा? वाह, समांतर प्रवेश करेगा तो कण का पथ कैसा होगा? सरल रेखा, वृत्ति, परवलय, तो भैया सरल रेखा होगा। एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, किससे होता है? गति कर रहे आवेश द्वारा, स्थिर आवेश द्वारा, त्वरित आवेश द्वारा, मंदित आवेश द्वारा। देखो भाई 35 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा, स्थिर आवेश रहेगा तब उत्पन्न नहीं होगा, स्थिर आवेश से नहीं होगा भाई, यहाँ पे नहीं होगा ना। हाँ, स्थिर आवेश है तो त्वरित हो रहा मतलब वेग बदल रहा है, गति कर रहा है, तो भाई साहब इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। एक जब आवेश स्थिर है तो उस पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं होता है। इसमें बताओ, एक धारावाही कुंडली चुंबकीय द्विध्रुव की भांति कार्य करती है। यदि कुंडली का क्षेत्रफल ए तथा चुंबकीय आघूर्ण कैपिटल एम हो तो कुंडली में बहने वाली धारा होगी, बताओ, M upon A, A upon M, M A, A square M. Thirty six number का राइट आंसर हो जाएगा एम अपान ए। जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है, ये सबको पता है, तो इसमें ज्यादा टाइम पास करने की जरूरत है नहीं। इसके बाद अगला क्वेश्चन, एल लंबाई के तार में आई एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र के समांतर रखा जाता है तो उस पर लगने वाला बल कितना होगा? बताओ। एल लंबाई का चालक तार है, आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में समांतर रखा गया है, समांतर जब रख देते हैं तो साइन जीरो हो जाता है और साइन जीरो का मान जीरो हो जाता है, खत्म कहानी। किसी विद्युत परिपथ में अमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है और श्रेणी क्रम में कि समांतर क्रम में? राइट आंसर बताओ। अमीटर में, अमीटर कैसे बनता है? जब धारा मापी के साथ समांतर क्रम में तार जोड़ते हैं तो अमीटर बन जाता है, इसलिए अमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे और वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ेंगे। याद रखना, अमीटर को श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर को हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। एक अल्फा कण चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गति कर रहा तो उस पर बल कितना होगा? एक अल्फा कण चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गति करेगा बच्चों तो उस पर समांतर कोई भी आवेश गति करेगा तो खत्म, जीरो मान हो जाएगा। इसमें सोचने विचारने की कोई बात नहीं है। एक आवेशित कण एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा है, उस पर अधिकतम बल कब कार्य करेगा? जब लंबवत गति करेगा तभी अधिकतम बल कार्य करेगा। आपको बताया हूं, अधिकतम बल की बात आ जाएगी, बलागुण की बात नहीं, बल की बात की जा रही है, तो लंबवत कार्य करेगा। ठीक, चलो लास्ट क्वेश्चन, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसमें क्या टाइम पास यार। धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज ऑर्स्टेड ने की थी। और बच्चों नोट्स लेने के लिए कंटेक्ट नंबर लिख लो, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine. आप लोगों के लिए निरंतर प्रयास जारी है। आप लोग यदि चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ बच्चों, निरंतर कोशिश यही रहता है कि आपके लिए हेल्पफुल वीडियो दें, तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि नोट्स ले लो, कंटेक्ट नंबर मैं दे ही दिया हूँ, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, और प्रॉपर रूप से आप लोग भी तैयारी करें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।